प्रधान मंत्री मोदी ने बुधवार को नालंदा युनिवर्सिटी के नए परिसर का शुभारम किया। इस दोरान सीएम नितिश कुमार ने मंच से नालंदा युनिवर्सिटी के इतिहास पर बात की पिछली सरकारों के युगदान के बारे में बताते हुए नितिश कुमार ने क्या कहा सुनी। देख लिये थे और जब वहाँ पर आये थे हम लोगे हाँ उसमें थे और बाद में तो खरूर रिटार कर गया थे लेकिन जब आये थे छे में तो उन्होंने हम लोगों के बिधान मंडल में बिधान सवा बिधान परसद सब में उन्होंने एड्रेस किया था और उसमें ही उन्होंने ये बात कही थी कि नालंदा विस्विध्याले को फिर से स्थापित किया जाना चाहिए तब से हम लोगों ने नालंदा अंतरास्टिय इंवर्स्टी स्थापित करने की पहल शुरू की इस नए नालंदा विस्विद्याले को अंतरास्टिय स्थर का बनाना था इसके लिए हमने किंद्र सरकार से अनुरोद किया उस समय के किंदर सरकार था उसको भी हम लोगों भन रोद किया इन्होंने कह दिया था तो वो तो कुछ जल्दी सुन नहीं रहे थे उनमें देरी की जा रही थी तो राज सरकार ने हम लोगों नालंदा विष्विद्याले को फिर से स्थापित करने के लिए नया कानून वगरा बना दिया अब साथी नालंदा विष्विद्याले के लिए इस्थान का चेन करके 455 एकर भूमी का धिगरन कर लिया गया था इसके बाद वर्ष 2008 में अब जो रास्टपती पहले कहे थे उतो रिटार कर गये थे तो पुर्व रास्टपती डॉक्टर एपी जी अब्दूलकलाम प्रतम विजिटर के रूप में नए नालंदा विस्विद्याले के लिए चैनी तिस्थल पर आये थे जब यहां काम सुरू किया जा रहा था तो वो भी फिर देखने आये थे 2008 में तो इन सब चीजों को बता देना जरूरी है ताकि सब लोग जान दीजे पुरानी बातों को भी जान लेजिए कैसे बना किस तरह से बना ये सब भी और फिर 2010 में वर्स में हमारे अनरोद पर नालंदा अंतरास्तिय विस्विद्याले के स्थापना हे तू लोग सभा में बिल पारित किया गया जब बहुत बार बार हम कह रहे थे तो अंत में वहाँ पर था और उसे में तो सरकार दूसरे की थी लेकिन हम लोगों ने इतना ज़्यादा कहते रहे और उसके बाद फिर एक बार वो लोग वहाँ पर इसको लाए लोग सभा में फिर राज सरकार पारित किया था कि इसको हम कराएंगे तो फिर राज सरकार ने नालंदा विस्विद्याले के लिए भूमी एवन सभी चीजों को केंदर सरकार को ट्रांसफर कर दिया और विस्विद्याले का काम धीरे धीरे करके बढ़ता रहा इस दोरान नितीश कुमान ने प्रधान मंतरी मोधी को धन्यवाद दिया कहा कि खुशी की बात है कि आप राजगीर जैसी जगह पर आए हैं बाकिस पर आप क्या सोचते हैं आपने राय बताईए और देखते रहिए ये भी पिलाए